हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं chawal ke papad बनाने जा रही हूँ। chawal ke papad बनाने के लिए हमने ये टूटे हुए चावल भिगो दिए हैं। इन टूटे हुए चावल को हमने 24 घंटे पहले ही भिगो दिया था और ये टूटे हुए चावल बहुत अच्छे से फूल गए हैं। अब मैं इन्हें अच्छे से धोकर एक थाली में निकाल लेती हूँ। अब मैं इन्हें सिलबट्टे पर एकदम महीन महीन पीस लेती हूँ। इन चावल को हमें एकदम पतला ही पीसना है, मोटा नहीं पीसना है। मोटे रहेंगे तो पापड़ अच्छे नहीं बनेंगे। चावल को हमने बहुत अच्छे से पीस लिया है। अब मैं इसमें नमक डाल देती हूँ। नमक हमें कम ही डालना है। अजवाइन। अब इन सभी चीज़ों को मैं बहुत अच्छे से मिला लेती हूँ। चावल का पेस्ट हमें ज़्यादा ना गाढ़ा रखना है, ना ज़्यादा पतला रखना है। अभी हमने जो डिब्बे होते हैं उनके ढक्कन लिए हैं। इन ढक्कन में सबसे पहले मैं तेल लगा देती हूँ ताकि पापड़ अच्छे से छूट जाए। अब मैं चावल के पेस्ट को इन ढक्कन में भर लेती हूँ। हमने डेढ़ चम्मच डाला है ढक्कन में। आपको जितने पतले या मोटे रखने हो वो अपने हिसाब से डालिए। इसी तरह से मैं सभी ढक्कन में भर लिया है। और हमने भगोने में एक पानी रख दिया था गर्म होने के लिए। पानी हमारा खौलने लगा है। उसी पे हमने एक जाली वाला चलना रख दिया है और इन ढक्कन को उसी में रख के ढक कर दिया है। पापड़ पकने में सिर्फ एक मिनट का टाइम लगता है। आप लोग देख सकते हैं पापड़ हमारे कितने अच्छे से पक गए हैं। एक मिनट से ज़्यादा हमें पापड़ नहीं पकाना है, वरना पापड़ फटने लगेंगे। सबसे पहले मैं एक चाकू से इन किनारों को छुड़ा देती हूँ। आप लोग देख सकते हैं chawal ke papad हमारे कितने अच्छे से निकल रहे हैं। इसी तरह से मैं सारे ढक्कन के पापड़ निकाल लेती हूँ। इस तरह से पापड़ बहुत जल्दी से बन जाते हैं और एक साथ में कई पापड़ बन जाते हैं। सारे ढक्कन से पापड़ हमने छुड़ाकर फैला दिए हैं।
इसी तरह से मैं दोबारा ढक्कन में पेस्ट डालकर भर लेती हूँ। और फिर से इसी तरह से बना लेती हूँ। सारे पापड़ हमारे बन गए हैं और इन्हें हमने धूप में अच्छे से सुखा लिया है। अब मैं इन्हें फ्राई कर लेती हूँ। पापड़ फ्राई करने के लिए हमने सरसों का तेल लिया है। आप लोग देख सकते हैं पापड़ हमारे कितने अच्छे से फूल रहे हैं। पापड़ हमारे बहुत अच्छे बने हैं। इसी तरह से हमें जितनी ज़रूरत है उतने पापड़ फ्राई कर लेती हूँ। आप लोग देख सकते हैं पापड़ हमारे कितने मुलायम और कितने कुरकुरे बने हैं। आप लोगों को हमारे पापड़ बनाने की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.